Hello guys, it's MJ here. तो ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट रहने वाला है। मैं ज़्यादातर जीके या पहेलियाँ पूछता हूँ, लेकिन इस वीडियो में स्टॉक मार्केट के ऊपर पहली बार इस चैनल पर स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट के ऊपर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल जवाब पूछे जाएंगे, तो ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा। शुरू करते हैं। निम्न में से कौन सा सबसे पुराना शेयर बाजार है? National stock exchange, Amsterdam stock exchange, Singapore stock exchange या American stock exchange? National stock exchange है भारत का और एम्स्टर्डम है नीदरलैंड का। सही जवाब है बी, एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है जो कि नीदरलैंड मतलब हॉलैंड का है। दूसरा सवाल, दलाल स्ट्रीट कहाँ पर स्थित है? लंदन में, पेरिस में, मुंबई में या नई दिल्ली में? सिंपल सवाल है बिल्कुल। दलाल स्ट्रीट मुंबई में ही स्थित है। दलाल स्ट्रीट मतलब बीएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तीसरा सवाल, Mumbai stock exchange, Bombay stock exchange का वर्तमान सीईओ कौन है? आशीष कुमार चौहान, मधु कनन, रवि नारायण या रोहित शर्मा? क्रिकेट वाला रोहित शर्मा मत समझ लेना भैया। सही जवाब है ऑप्शन है आशीष कुमार चौहान। चौथा सवाल, बुल और बियर शब्द किस चीज़ से संबंधित है? बैंकिंग, विदेशी व्यापार, स्टॉक मार्केट या इंटरनेट व्यापार? बुल और बियर, और मतलब भी बता दीजिएगा। बुल मतलब सांड, बियर मतलब भालू। सही जवाब है स्टॉक मार्केट से ही संबंधित है बुल और बियर। बुल मतलब सांड, बुल मतलब तेज दौड़ता है जब मार्केट, तब उसे बोलते हैं बुलिश। बियर मतलब सांड, सॉरी बियर मतलब भालू। बियरिश मार्केट तब होता है जब मार्केट नीचे जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि स्टॉक मार्केट के ऊपर सही जानकारी आपको मिल रही है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर से बनता है दोस्तों। भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में निम्न में से किसका हिस्सा सर्वाधिक है? स्वर्ण भंडार, विदेशी मुद्रा, प्रवासी भारतीयों का या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, इंटरनेशनल। ध्यान से सोचिएगा, थोड़ा वीडियो को पॉज करके। भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है प्रवासी भारतीयों का, मतलब जो बाहर के नॉन रेसिडेंट इंडियंस लोगों का। छठा सवाल इंपॉर्टेंट, सेंसेक्स सूचकांक, सेंसेक्स इंडेक्स में कितनी कंपनियां शामिल है? 25, 30, 35 या 20? ये सवाल का जवाब तो पता होना ही चाहिए आपको।
सेंसेक्स में टोटल 30 कंपनियां होती है। उन 30 कंपनियों का जो भी उतार चढ़ाव होता है, जो भी प्राइस होती है, उसके हिसाब से सेंसेक्स अप डाउन होता रहता है। केवल ये इंडेक्स है। सेंसेक्स के अलावा निफ्टी भी इंडेक्स होता है। निफ्टी और Nifty bank, Nifty 50, Nifty 500। सातवां सवाल, सेंसेक्स के उतार चढ़ाव के लिए निम्न में से कौन जिम्मेदार है? वर्षा, मौद्रिक नीति, राजनीतिक अस्थिरता या उपयुक्त सभी? बिल्कुल सिंपल सवाल। सही जवाब है सभी चीज़ें, सभी चीज़ों का महत्व होता है सेंसेक्स को उतारने और गिराने में। मतलब आ, कोई भी कंपनी है तो कोई भी कंपनी की अगर नेगेटिव न्यूज़ आती है तो वो जाता है नीचे, पॉजिटिव न्यूज़ आती है तो वो जाता है ऊपर। और प्रॉफिट कमाती है तो भी ऊपर जाता है, लॉस में रहती है कंपनी तो नीचे जाता है। और ये भी बता दूं कि कोई सेक्टर में, लाइक ऑटोमोबाइल सेक्टर में बुरी न्यूज़ आई तो ऑटोमोबाइल सेक्टर के सारे शेयर्स उस दिन गिर जाते हैं, ऐसा भी होता है। आठवां सवाल, ब्लू चिप किसे कहते हैं? एक बहुराष्ट्रीय कंपनी, कंप्यूटर के पार्ट्स, एक कंपनी जिसका शेयर हमेशा लाभ प्रदान करता है, या एक कंपनी जो विदेशी स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध है। सोचिए थोड़ा सा। ब्लू चिप मतलब ऐसी कंपनी का शेयर जो हमेशा ही प्रॉफिट देता है। मतलब अगर लॉन्ग टर्म में कोई शेयर खरीदा जाए, लाइक रिलायंस है, तो रिलायंस कंपनी का शेयर अगर लॉन्ग टर्म के लिए खरीदा जाए तो वो ऊपर ही जाएगा, ऐसी कंपनी का शेयर ब्लू चिप। अगला सवाल, Dow Jones D O W J O N E S किस देश का स्टॉक एक्सचेंज है? ब्रिटेन, इंडिया, रूस या संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए? बताइए, बिल्कुल इम्पोर्टेंट सवाल है। डॉ जोन्स यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज है। दस और आखिरी सवाल, एस पी एफ 500 किसका नाम है? ये वाला सवाल कई बार पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। गेहूं की किस्म का, मुंबई स्थित सेबी ऑफिस, अमेरिका का स्टॉक एक्सचेंज या भारत सरकार की योजना? पिछले सवाल को वापस से दोहराइए। एस पी एफ 500 भी अमेरिका का स्टॉक एक्सचेंज है। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.